हेलो हेलो बच्चों, कैसे हो? आज हम पढ़ रहे हैं पीएनसी का एक बहुत important topic, distribution of alike objects, जिसे हमारे कोटा में beggar's methods के नाम से भी जानते हैं। बेटा बेगर्स यानी भिखारी, भिखारियों को भी इंक्लूड करना पड़ेगा हमें हमारे इस मेथड में। देखो कैसे है ना, इसको भी हम समझते हैं। बेटा इसमें क्या है कि हमें फाइंड आउट करना है number of ways in which n identical coins can be distributed between p persons if each person receiving none, one or more coins. ये तो ठीक है, हमने n identical coins, p persons ले लिए, तो इनका भी हम समझते भी हैं कि ये एक्चुअली में है क्या चीज। N identical coins का मतलब n identical things हैं, उनको हमें p different things में डिस्ट्रीब्यूट करना है, है ना। P तो हमारे डिफरेंट हो गए हैं और n identicals हैं, ठीक है बेटा, है ना। अब इसमें क्या हो रहा है कि जो n identical coins हैं उनको p different persons में हमें डिस्ट्रीब्यूट करना है, और ऐसा करना है कि किसी के पास में कुछ भी आ सकता है, जीरो भी आ सकता है, एक भी आ सकता है, और उससे ज्यादा भी आ सकते हैं, ठीक है। अब उसके लिए जो फॉर्मूला है वो हम याद करवा देते हैं कि वो फॉर्मूला होता है n plus p minus one C p minus one, है ना। बट वो आया कहाँ से, ठीक है, इसको समझते हैं। इसको मैं ना एक एग्जाम्पल से समझाती हूँ आपको, ठीक है। सपोज मेरे पास में सेवन कॉइन्स हैं, I have seven coins, और ये कैसे हैं, आइडेंटिकल हैं, राइट, आइडेंटिकल है तो आइडेंटिकल है, तो ये मेरा हो गया एन, ओके। मेरे को थ्री डिफरेंट बैगर्स में डिस्ट्रीब्यूट करना है ना, तीन भिखारियों में डिस्ट्रीब्यूट करना है, तो पी मेरे पास में हो गए थ्री, जो कि मेरे पास डिफरेंट है, है ना, ठीक है। चलो सपोज हम उन भिखारियों का नाम दे देते हैं राम श्याम घनश्याम, तो मुझे राम श्याम घनश्याम में सेवन कॉइन्स को डिस्ट्रीब्यूट करना है। The condition is कि किसी के पास में कुछ भी जा सकता है, नन, वन और मोर, ठीक है। तो भाई क्या हुआ भाई, ये सेवन कॉइन्स हैं बेटा, one two three four five six seven, है ना। इनको मुझे किस में डिस्ट्रीब्यूट करना था, तीन बैगर्स में करना था, राम श्याम घनश्याम, है ना। अब भाई राम श्याम घनश्याम के पास में तीन में करना था। अब क्या क्या हो सकता है भाई, कभी ऐसा हो सकता है राम के पास में जीरो गया, है ना, श्याम के पास सपोज फोर गया, घनश्याम के पास सपोज थ्री गया। कभी ऐसा भी हो सकता है ना कि फोर थ्री वन हो गया, है ना, ठीक है ना। कभी ऐसा भी हो सकता है मेरे पास में फोर टू वन हो गया, कुछ भी हो सकता है, राइट। तो उसको करने के लिए क्या करा कि मैंने एक चीटिंग करी। मैंने क्या चीटिंग करी कि भाई मेरे पास जितने तीन बैगर्स थे राम श्याम घनश्याम, उससे एक कम यानी कि टू टू फॉल्स कॉइन्स मैं अपने बैग में लेकर के चली गई, राइट। अब उस मैं उसको मैं लेकर के तो चली गई, और मैंने क्या करा, बिल्कुल चुपके से उन दो कॉइन्स को इनके बीच में इंक्लूड कर दिया। वो फॉल्स हैं, है ना, बट सेम आइडेंटिकल हैं, उनके जैसे ही दिख रहे हैं, है ना, पर वो मेरे पास में फॉल्स थे। मैंने उनको लेकर के चली गई और मैंने बहुत चुपके से उनको यहाँ यहाँ पे इंक्लूड कर दिया। सपोज मैंने ना वो जो उनको पहले मैंने अपने सेवन बना लिए, पाँच छः सेवन, और सपोज मैंने उन दो को ऐसे कर दिया, ये वाले मेरे जो है ये मेरे दो फॉल्स हैं, ठीक है। अब इन्होंने क्या करा, इन्होंने करा पार्टीशन वॉल का काम। कैसे कि पार्टीशन वॉल का काम ये था, मैंने यहाँ पे ऐसे कर दिया, तो भाई अब ये वाला तो मेरे पास राम के पास चला गया, ये वाला मेरा श्याम के पास चला गया, और ये वाला मेरे पास घनश्याम के पास चला गया। नहीं, राम के पास वन गया, श्याम के पास टू गया, घनश्याम के पास में फोर गया, ठीक है। अब कभी ऐसा भी हो सकता है बेटा, और मैंने क्या करा ना, मैंने यहीं पे दो फॉल्स बेगर्स दे दिए, दो फॉल्स कॉइन्स दे दिए मैंने यहीं पर, राइट, ये दो फॉल्स कॉइन्स हैं। अब क्या हुआ भाई, ये बन गया ऐसी मेरी पार्टीशन वॉल, ठीक है। अब राम के पास में चले गए हैं मेरे पास में छह कॉइन्स, ये सिक्स चले गए हैं, राइट। श्याम के पास कुछ नहीं गया, श्याम के पास में जीरो गया है, घनश्याम के पास में वन गया, हो गया ना, ठीक है। तो ऐसे डिफरेंट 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 वेज हो सकते हैं। तो मैं जितने तरीके से उन दो कॉइन्स को सेलेक्ट करूंगी उतने तरीके से मेरे ये डिफरेंट वेज से डिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगा, है ना। तो मैंने क्या करना है ना कि मेरे पास अब टोटल कॉइन्स कितने थे, seven plus three minus one, ये मेरे पास टोटल कॉइन्स थे, है ना। अपने दो और इंक्लूड कर लिए थे बेटा, तो मेरे पास नाइन हो गए थे। अब उसमें से मैंने क्या करा है, उन दो फॉल्स कॉइन्स को चूज करा है जिन्होंने पार्टीशन वॉल्स को बनाया था। तो मैंने क्या करा, उनको चूज करा था, सी किनको करा था, थ्री माइनस वन को, राइट। तो मेरा ये आंसर आ जाएगा, मेरे पास सारे डिफरेंट वेज आ जाएंगे, ठीक है ना। तो इसको फॉर्मूला फॉर्म में बनाया। सेवन क्या था मेरा, एन था बेटा, ठीक है। थ्री क्या था बेटा मेरा, पी था, minus one C P minus one, ये मेरा फॉर्मूला आ गया, है ना। एंड अलाइक थिंग्स को, आइडेंटिकल कॉइन्स को मैंने पी डिफरेंट पर्सन्स में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, पी डिफरेंट थिंग्स में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। The condition is each receive none, one और more. The formula is n plus p minus one C p minus one. This is my beggar's method, ठीक है बेटा। अब इस पे क्या हुआ, Jee mains पे जो क्वेश्चंस आए हैं हम उनको डिस्कस कर सकते हैं। हम कैसे डिस्कस, मतलब फर्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा कि फर्स्ट क्वेश्चन जो अभी आया latest J E E main two thousand twenty three January attempt में क्या था, the number of ways to distribute twenty one identical apples to three childrens so that each child get at least two apples, है ना, ठीक है। तो इसमें क्या था कि अपने पास में ट्वेंटी वन आइडेंटिकल एप्पल्स थे, यानी ट्वेंटी वन कॉइन्स थे मेरे पास में, और मेरे पास में क्या थे, तीन बच्चे थे, ठीक है, तीन बच्चे हो गए, वही राम श्याम घनश्याम हो गए। बट कंडीशन दे दी यहाँ पर इन्होंने, तो कंडीशन क्या दे दी कि हर चाइल्ड के पास कम से कम दो एप्पल्स तो जाने ही चाहिए, ठीक है, उनको दो एप्पल्स तो मुझे देने ही हैं। तो ठीक है, कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। राम श्याम घनश्याम, है ना, इनमें किसको डिस्ट्रीब्यूट करना है मुझे, ट्वेंटी वन कॉइन्स को ट्वेंटी वन आइडेंटिकल एप्पल्स को देना है भाई, है ना, ठीक है ना। अब दो दो तो सबके पास जाने ही चाहिए, तो ठीक है भाई दो दो तो हम दे देते हैं, इसको भी दो दे दिए, इसको भी दो दे दिए, इसको भी दो दे दिए, टू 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 के चले गए। तो टोटल सिक्स हम दे चुके हैं ना बेटा, टोटल सिक्स हम दे चुके हैं, राइट। अब अगर हम सिक्स दे चुके हैं तो अब हमारे पास में कितने लेफ्ट रहे, फिफ्टीन। ओके, तो अब हुआ कि भाई राम श्याम घनश्याम में आपको फिफ्टीन एप्पल्स को डिस्ट्रीब्यूट करना है, यानी फिफ्टीन कॉइन्स को तीन बैगर्स में देना है। लगा दो beggar's method, राइट। क्या था हमारा, fifteen plus three minus one C three minus one, right. तो my answer is कितना आ गया बेटा, सेवनटीन सी टू। ठीक है, इसको सॉल्व भी कर लेते हैं, seventeen into sixteen over two, right. हम ऐसे सॉल्व करते हैं ना, तो ये हो गया मेरे पास में my answer is one thirty six. बहुत इजी वे में हो गया ना क्वेश्चन, देखो ठीक है। तो अभी लेटेस्ट ये क्वेश्चन आया था बेटा। अभी अब देखो इस beggar's method को ज्योमेट्रिकल प्रॉब्लम में कैसे हम अप्लाई कर सकते हैं, उस क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं हम लोग। वो Jee main two thousand fifteen में आया था। The question था the number of points having both coordinates are integers that lie in the interior of the triangle with vertices zero comma zero, zero comma forty one and forty one comma zero. ठीक है, तो हम सबसे पहले क्या करते हैं ना, ट्राइंगल डिनोट कर देते हैं। ये मेरा ट्राइंगल बन गया। अभी बनाते हैं ट्राइंगल। तो यहाँ पर मेरे पास में कोऑर्डिनेट आ रहा है forty one comma zero, this is my zero comma forty one और ये मेरा ओरिजिन है जीरो कॉमा जीरो। मैंने इनको ज्वाइन कर दिया, my line is x plus y equals to forty one. ठीक है, अब कंडीशन क्या कह रहा है ना, कंडीशन कह रहा है कि मुझे जो पॉइंट्स चाहिए, जो मुझे यहाँ पे मुझे क्या चाहिए, इंटीजर्स चाहिए। वो इंटीजर्स क्या करने चाहिए, ट्राइंगल के इनसाइड लाई करने चाहिए। अब इनसाइड लाई करेंगे तो मेरे पास कंडीशन क्या क्या हुई बेटा, x तो मेरे को ग्रेटर देन जीरो चाहिए क्योंकि मेरे को इनसाइड चाहिए, यहाँ पे x axis के अबव चाहिए, y भी मेरा ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए बेटा, राइट। एंड जो x plus Y है it should be less than forty one होना चाहिए। ठीक है, है ना, क्लियर ये चीज, x plus y less than forty one है और ऑब्वियसली जीरो से तो बड़े होंगे मेरे पास में, है ना। तो भाई x plus y less than forty one है, तो अब इसका मीनिंग क्या हुआ, क्योंकि मुझे फोर्टी वन तो चाहिए नहीं है, तो मैं यहाँ से कह सकती हूँ कि मुझे चाहिए x plus y less than equals to forty का सॉल्यूशन। ठीक है बेटा, अब less than equals to forty का सॉल्यूशन चाहिए तो कंडीशन क्या है अब यहाँ पर भी कि भी x positive होना चाहिए एंड y भी पॉजिटिव होना चाहिए, यानी कम से कम से कम इनको वन वन तो मिलना चाहिए। मैंने इसको वन दे दिया, इसको वन दे दिया, ठीक है। तो अब मेरी प्रॉब्लम बन गई x plus y less than equals to thirty eight, यानी मुझे इसका सॉल्यूशन चाहिए। ओके, तो अब इसके लिए हमने क्या करा ना बेटा कि देखो अब सॉल्व करते हैं हम लोग इसको।
X plus y less than equals to thirty eight का। अब मैंने फिर एक चीटिंग कर ली है। क्या चीटिंग करी कि मैंने ना एक फॉल्स बैगर इंट्रोड्यूस कर दिया, वो फॉल्स बैगर इंट्रोड्यूस कर दिया और यहाँ बोल दिया थर्टी एट। अब इससे क्या हो रहा है देखते हैं। अगर फॉल्स के पास जीरो जा रहा है, जीरो कॉइन जा रहा है, है ना, तो x plus Y किसका सॉल्यूशन आ जाएगा, थर्टी एट का, राइट, है ना। तो मतलब वही चीज हो गई कि थर्टी एट कॉइन्स को तीन बैगर्स में डिस्ट्रीब्यूट करना है और फॉल्स के पास जीरो गया तो मेरे पास x plus y thirty eight का आ गया, फॉल्स के पास वन गया तो मेरे को x plus y thirty seven का आ गया मेरे पास में, राइट। फॉल्स के पास में सपोज मेरे पास में सिक्स चला गया तो x plus y equals to thirty two का सॉल्यूशन आ गया। Simple question. अब कोई कंडीशन भी नहीं है क्योंकि कंडीशन हम ऑलरेडी फुलफिल कर चुके हैं कि x और y को वन वन दे चुके हैं, ऑलरेडी दे चुके हैं हम लोग ऑलरेडी, है ना। तो अब सिंपल सा हो गया कि थर्टी एट तो मेरे पास में कॉइन्स हो गए, ये तो मेरे पास n हो गए, ये थ्री मेरे पास में बैगर्स हो गए, राइट। तो अब मैंने सिंपली beggar's method लगा दिया, thirty eight plus three minus one C three minus one, right. तो मेरा सॉल्यूशन बन गया यहाँ से फोर्टी सी टू का, है ना। सॉल्व कर लेते हैं हम लोग। तो that is मेरा सॉल्यूशन क्या आ गया बेटा, डायरेक्ट आंसर आ गया सेवन एटी, है ना। तो my answer is seven eighty, ठीक है, क्लियर हो गया ना। तो सिंपली beggar's method से हम जो क्या कर सकते हैं, अलाइक थिंग्स को डिफरेंट थिंग्स में डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, ठीक है बेटा। ऐसी ही बहुत अच्छी अच्छी प्रॉब्लम्स लेकर के हम चैनल पे आपके लिए आ रहे हैं और आप ज्वाइन करिए टेंथ अप्रैल को जो हमारा सारथी बैच स्टार्ट होने वाला है, उस कोर्स को फर्स्ट फास्ट ज्वाइन करिए। Thank you.